अब इस क्वेश्चन में कह रहा है nine plus six z plus z square को फैक्टराइज करना है। तो देखिए हमें पता है नाइन किसका स्क्वायर है, थ्री का स्क्वायर है। जेड स्क्वायर हमें पता है जेड का स्क्वायर है। सबसे पहले स्क्वायर देखते हैं किस किस का हो सकता है। अब हमें पता चल गया ए और ए स्क्वायर और बी स्क्वायर पता चल गए, तो हमारा a square plus b square plus two a b किसका फॉर्मूला होता है, ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला होता है, राइट। तो टू ए बी की वैल्यू निकालनी है। अगर टू इंटू ए की जगह थ्री और बी की जगह जेड रखेंगे तो ये कितना आ रहा है, मल्टीप्लाई करके सिक्स जेड आ रहा है, तो सिक्स जेड ही है यहाँ पे। तो अब इसका मतलब ये हमने करेक्ट किया है। तो अब हम इसकी जगह क्या लिख सकते हैं, ए प्लस ए की जगह थ्री, बी की जगह जेड का whole square is the answer. Let's do next question now. अब इस क्वेश्चन में कह रहा है x square plus six a x plus nine a square की वैल्यू निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे? अगर आप देखेंगे एक्स स्क्वायर एक्स का होल स्क्वायर होता है, नाइन ए स्क्वायर किसका स्क्वायर होगा, नाइन का, नाइन किसका स्क्वायर होता है, थ्री का, और ए स्क्वायर ए का स्क्वायर होता है, का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। मतलब नाइन ए स्क्वायर को हम थ्री ए का होल स्क्वायर भी लिख सकते हैं। तो देखिए दोनों जगह प्लस था तो हमारा कौन सा फॉर्मूला लग सकता है यहाँ पे, a square plus b square plus two a b, और जिसको हम क्या कहते हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर भी कहते हैं, राइट। अब plus two as it is, a की जगह एक्स, क्योंकि यहाँ पे पहले एक्स आ रहा है, बी की जगह थ्री ए। अब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स ए एक्स, तो यही आ रहा है सेम, तो इसका मतलब हमारा करेक्ट है। तो हम क्या लिख सकते हैं इसको, ए ए की जगह एक्स, बी बी की जगह थ्री ए का होल स्क्वायर भी लिख सकते हैं, is the answer. Let's do next question now. अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा four y square plus twenty y plus twenty five. अब देखिए अब किस किस का स्क्वायर बना सकते हैं। देखिए फोर का स्क्वायर बन सकता है, वाई स्क्वायर है ही तो वाई का स्क्वायर वाई स्क्वायर हो गया। ट्वेंटी किसी नंबर का भी स्क्वायर नहीं है और ट्वेंटी फाइव फाइव का स्क्वायर होता है, तो फोर टू का स्क्वायर हो गया और वाई स्क्वायर वाई का स्क्वायर हो गया, तो दोनों का स्क्वायर को की जगह हमने होल स्क्वायर लिख दिया। अब इसी तरीके से ट्वेंटी फाइव हमारा फाइव का होल स्क्वायर हो गया, राइट। अब ट्वेंटी कैसे लाएंगे, अब हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था a square plus b square plus two a b, जो कितना आता है ए प्लस बी के होल स्क्वायर के इक्वल आता है, राइट। तो टू ए बी की वैल्यू निकाल लेते हैं, टू एज it is, ए की जगह ए की वैल्यू जो हमारा पहले का स्क्वायर, पहली वैल्यू का स्क्वायर है, और बी की जगह बाद वाली वैल्यू का जिसका स्क्वायर हुआ है वो बी की जगह लिख देंगे, राइट। आप मल्टीप्लाई करके देखते हैं, टू टू ज़ा फोर, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी और वाई ये वाला, तो सेम वैल्यू आ रही है, तो इसका मतलब हमने सही किया है। तो ये किसका फॉर्मूला हो गया, ए प्लस बी के होल स्क्वायर का। तो ए की जगह हम टू वाई लिख देंगे और बी की जगह हम फाइव लिख देंगे, का whole square is the answer. Let's do next question now. अब इस क्वेश्चन में देखिए, इस क्वेश्चन में भी हमें फैक्टराइज करना है किसको, thirty six a square plus thirty six a plus nine को फैक्टराइज करना है। तो कैसे करेंगे, देखिए थर्टी सिक्स हमारा सिक्स का होल स्क्वायर होता है और ए स्क्वायर ए का स्क्वायर होगा, राइट। अब थर्टी सिक्स, ये वाला थर्टी सिक्स भी हमारा सिक्स का स्क्वायर होता है, तो अब ये तो दिक्कत हो जाएगी, यहाँ पे सिक्स का स्क्वायर हो जाएगा, लेकिन ये ए किसी चीज़ का भी स्क्वायर नहीं होगा। तो थर्टी सिक्स को हम सिक्स का स्क्वायर नहीं लिख सकते क्योंकि यहाँ पे ए का स्क्वायर नहीं हो रहा है। अब नाइन है तो नाइन हमें पता है थ्री का स्क्वायर होता है, राइट। अब हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था ए स्क्वायर, क्योंकि बीच में प्लस है इसलिए plus b square plus two a b, जिसको हम क्या लिख सकते थे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर भी लिख सकते थे। तो अब यहाँ पे ए स्क्वायर पता चल गया, बी स्क्वायर प्लस पता चल गया, तो प्लस टू ए की जगह सिक्स ए और बी की जगह थ्री रख के देखते हैं। तो ये देखिए टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स ए, यही आ रहा है सेम। तो हम इसकी जगह क्या लिख सकते हैं, सिक्स ए, ए की जगह सिक्स ए प्लस बी की जगह थ्री का होल स्क्वायर भी लिख सकते हैं। अब अगर आप ये लिख के आते हैं तो भी करेक्ट है, लेकिन अगर आप देखेंगे सिक्स और थ्री में से कॉमन निकल रहा है। अब देखिए इन दोनों में थ्री कॉमन है, लेकिन यहाँ पे बाहर होल स्क्वायर है, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, हम इसको लिख सकते हैं थ्री कर्ली ब्रैकेट। अब देखिए थ्री टू ज़ा सिक्स होता है, तो two a as it is plus three one ज़ा थ्री होता है, तो यहाँ पे वन लिख लेंगे का होल स्क्वायर। ये बाहर क्यों लिखा है हमने, क्योंकि हमने इसमें से थ्री कॉमन निकाला है और इस पूरे का होल स्क्वायर था। अब क्या होगा, देखिए इसका मतलब है थ्री का भी स्क्वायर है और इसका टू ए प्लस वन का भी स्क्वायर है। अगर मैं यहाँ स्क्वायर नहीं लगाती, यहाँ लगाती, तो उसका मतलब था टू ए प्लस वन का ही स्क्वायर होना, राइट। तो अब हम इसको क्या लिख सकते हैं, थ्री का स्क्वायर मतलब थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है, टू ए प्लस वन का whole square as it is, और इसको सॉल्व कर दिया इसका स्क्वायर और इसे एज it is लिख दिया।
एक तो ये मेथड है और दूसरा मेथड बता रही हूँ। दूसरा मेथड क्या है, आप कोई से भी मेथड से कर सकते हैं। तो देखिए thirty six a square plus thirty six a plus nine. तो हमने फर्स्ट एक्सरसाइज में सीखा था कि हम सबसे पहले Factorisation में कॉमन देखते हैं। तो इसमें अगर आप देखेंगे नाइन कॉमन है पूरी इक्वेशन में, तो नाइन कॉमन ले लेंगे तो अंदर क्या बच जाएगा, देखिए नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, तो फोर ए स्क्वायर प्लस इसी तरीके से नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, तो four a plus nine one ज़ा नाइन। आप देखिए किस किस का स्क्वायर हो रहा है, नाइन एज it is. अब अगर आप देखेंगे फोर ए स्क्वायर किसका स्क्वायर है, फोर किसका स्क्वायर है, टू का, और ए स्क्वायर ए का स्क्वायर है, इसको ये भी लिख सकते हैं, प्लस वन को हम वन का स्क्वायर भी कहते हैं, राइट। अब फोर ए जो है कैसे आएगा, हमने ये वाला फॉर्मूला लगा रहे हैं, तो plus two a b plus two a की जगह टू ए और बी की जगह वन लिख देते हैं। अब देखिए टू टू ज़ा फोर ए यही आ रहा है, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, नाइन ए की जगह टू ए और बी की जगह वन का whole square is the answer. अब अगर आप देखेंगे ये दोनों आंसर सेम है, तो आप कोई सा भी ऑप्शन ऑप्ट कर सकते हैं। मैं मोस्टली ये मेथड ऑप्ट करती हूँ, सेकेंड वाला, राइट, इस केस में जब भी कॉमन होता है। Let's do next question now.